नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tech study palace YouTube channel में। आज मैं CPU के प्रकार और CPU के भाग के बारे में चर्चा करूंगा। CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये आपका एग्ज़ाम में आने वाला बेहतरीन क्वेश्चन है। CPU का पूरा नाम या CPU किसे कहते हैं, तो बता दूं आपको, CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और CPU को कंप्यूटर का दिमाग भी बोलते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए पीसी का दिमाग किसे कहते हैं, तो CPU को। CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये पिछले बहुत बार एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो हमारे पास एक CPU दिखाते हैं आपको। ये होता है CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये ड्यूल कोर CPU है। दूसरी तरफ इसके डॉट्स बने हुए हैं। इस CPU में पिन नहीं है। इससे ऊपर के version quad I three, I five, I seven, इन CPU में पिन नहीं होती है। लेकिन इससे नीचे पी फोर, आपने नाम सुना होगा P four, P three, P one, इन CPU में पिनें होती हैं। ये CPU कोई भी इनपुट आउटपुट क्रिया में प्रयोग में आता है। इसके अलावा कोई भी कंप्यूटर में क्रिया होती है, प्रोसेसिंग होती है, तो ये CPU काम आता है। शुरू से लेके आखिर तक CPU ही कार्य करता है, इसलिए CPU ये गर्म होता है। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल से लगातार जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी वीडियो तुरंत पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑन कर लें। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अगर आपका पीसी हैंग होता है, अर्थात चलते चलते दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधे घंटे के बाद अगर CPU आपका हैंग होता है तो समझ लीजिए ये CPU हीट हो रहा है। अगर CPU चलते चलते बंद हो जाए या रिस्टार्ट भी होने लग जाए तो ये भी दिक-, यही दिक्कत ये CPU जैसे होती है।
तो इसके निवारण के लिए CPU कोई भी कार्य इनपुट आउटपुट कार्य होता है या प्रोसेसिंग होती है उस समय CPU ही होता है, तो इस वजह से ये गर्म होता है। गर्म को ठंडा करने के लिए इसे ऊपर CPU फ़ैन लगाया जाता है, CPU फ़ैन। अगर आपका CPU बंद हो रहा है अर्थात पीसी बंद हो रहा है, या तो CPU का फ़ैन बंद हो गया है या स्लो है, या CPU और CPU फ़ैन के बीच में एक पेस्ट लगाई जाती है, मैंने इसके ऊपर पेस्ट लगाई जाती है, ये बोलते हैं कूलेंट। अगर कूलेंट सूख जाती है तो भी ये पीसी हैंग या बंद होता है। इसके निवारण के लिए आप चेक कर लें। आगे चलते हैं CPU के भाग के बारे में। तो इस CPU में तीन भाग होते हैं। इन तीनों में से कोई ना कोई एग्ज़ाम में ये सवाल पूछा जाता है कि तीनों में से किसी का भी फुल फॉर्म या पूरा नाम पूछ सकते हैं। नंबर एक ALU, arithmetical logic unit. इस विभाग का कार्य कोई भी जोड़ घटाव गुणा भाग अर्थात अर्थमेटिक क्रियाओं को संपन्न के लिए किया जाता है। नंबर दो Memory Unit. इस विभाग का कार्य टेम्परेरी डाटा को सेव करने के लिए किया जाता है। जब भी हम कोई भी काम करते हैं, या तो पेंट में, वर्ड पैड में, नोट पैड में, एमएस ऑफिस में, जो टेम्परेरी डाटा होता है वो इसी मेमोरी विभाग में सेव होता है। नंबर तीन CU कंट्रोल यूनिट। इस विभाग का कार्य इनपुट आउटपुट डाटा को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। संक्षिप्त में बता दूं आपको, ALU विभाग का कार्य गणितीय क्रियाओं के लिए किया जाता है, एमयू का विभाग का कार्य मेमोरी के लिए किया जाता है और CU विभाग का कार्य इनपुट आउटपुट डाटा को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। तो मैंने आज आपको बताया CPU के प्रकार और CPU के विभाग। तो भी कभी भी कंफ्यूज ना हो, P four Pentium four CPU central processing unit. अब तो आपको पता लग गया होगा कि पीसी और CPU में अंतर।
कभी भी आप मिस्टेक ना करें। पीसी पर्सनल कंप्यूटर और CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करते हैं। हमारे इस चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारी आने वाली वीडियो को तुरंत पाने के लिए नोटिस को ऑन कर लें। धन्यवाद।